हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे alpha beta unsaturated carbonyl compounds के लिए वुडवर्ड फिशर रूल की हेल्प से एब्जॉर्प्शन मैक्सिमम या लैम्डा मैक्स की कैलकुलेशन कैसे की जाती है। अब सबसे पहले हम देखते हैं alpha beta unsaturated carbonyl compounds क्या होते हैं। तो देखिए, अनसैचुरेटेड का मतलब क्या है, यहाँ पर एक डबल बॉन्ड प्रेजेंट होगा। अब उसकी पोजीशन कैसे फाइंड आउट करेंगे? अगर हम कार्बोनिल फंक्शनल ग्रुप को बनाते हैं तो इस कार्बोनिल कार्बन को छोड़कर नेक्स्ट कार्बन जो होगा उसको हम अल्फा से डिनोट करेंगे, इसके बाद नेक्स्ट उसको हम बीटा से डिनोट करेंगे। अगर अल्फा और बीटा के बीच में डबल बॉन्ड प्रेजेंट होता है तो उन कंपाउंड्स को हम कहते हैं alpha beta unsaturated carbonyl compounds. अब कार्बोनिल कंपाउंड्स में एल्डिहाइड और कीटोन दोनों आ सकते हैं। अगर यहाँ पर हाइड्रोजन प्रेजेंट होगा तो वो आ जाएगा एल्डिहाइड की कैटेगरी में। इसी तरह से अगर यहाँ पर कोई एल्काइल ग्रुप प्रेजेंट हो तो वो आ जाएगा कीटोन की कैटेगरी में। अब वुडवर्ड और फिशर ने इनके लैम्डा मैक्स की कैलकुलेशन के लिए कुछ रूल्स दिए हैं और उन रूल में स्कॉट ने बाद में कुछ मॉडिफिकेशन किया था। अब देखते हैं ये रूल्स क्या हैं। तो इन रूल्स में सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कुछ बेसिक वैल्यूज के बारे में। तो सबसे पहला पॉइंट डिस्कस करते हैं अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड कीटोन्स के लिए जो बेसिक वैल्यू होगी वो रहेगी 215 नैनोमीटर। अब इसमें जो कीटोन है वो साइक्लिक या सिक्स मेंबर रिंग का हो सकता है। अब देखिए, अगर हम कार्बोनिल ग्रुप की बात करें तो उसमें यहाँ पर जो X प्रेजेंट है, अगर एल्काइल ग्रुप है तो उस केस में उसके लिए बेसिक वैल्यू कितनी होगी 215 नैनोमीटर, या हम कह सकते हैं ये वैल्यू किसके लिए रहेगी, कीटोन के लिए। अगर X की जगह H होता है तो वो एल्डिहाइड बनेगा और उसके लिए बेसिक वैल्यू हो जाएगी 207 नैनोमीटर। इसी तरह से अगर X की जगह OH या OR ग्रुप होता है तो उसके लिए बेसिक वैल्यू हो जाएगी 193 नैनोमीटर। अब देखिए, अगर डबल बॉन्ड और कार्बोनिल कंपाउंड्स फाइव मेंबर रिंग में है या हम कह सकते हैं साइक्लोपेंटेनॉन की फॉर्म में है तो उसके लिए बेसिक वैल्यू कितनी हो जाएगी 202 एनएम। तो ये तो हो गई बेसिक वैल्यू की बात। ये सारी बेसिक वैल्यू आपको याद रखनी होगी। अब डिस्कस करते हैं जो alpha beta unsaturated carbonyl compounds हैं उसमें इंक्रीमेंट्स किस तरह से होते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड की। अगर किसी रिंग के साथ इस तरह से डबल बॉन्ड अटैच होता है या हम कह सकते हैं बाहर की तरफ डबल बॉन्ड अटैच होता है तो उसको हम क्या कहते हैं, एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड। इसको अगर आप अच्छी तरह से समझना चाहते हैं तो डाइन्स के लिए जो वुडवर्ड फिशर रूल का वीडियो है उसमें मैंने ये डिटेल में एक्सप्लेन किए हैं। तो एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड के लिए यहाँ जो इंक्रीमेंट रहेगा वो कितना हो जाएगा, पाँच मिली माइक्रो या इसको हम कह सकते हैं नैनोमीटर। अब इसी तरह से अगर हम एंडोसाइक्लिक डबल बॉन्ड की बात करें जो कि फाइव और सेवन मेंबर्ड रिंग में हो तो उसके लिए कितना इंक्रीमेंट लगेगा, प्लस फाइव। अब इसी तरह से अगर हम एल्काइल सब्स्टिट्यूएंट और रिंग रेजिड्यू की बात करें तो यहाँ पर उनकी जो वैल्यू है वो पोजीशन के साथ साथ चेंज होती रहती है। अगर एल्काइल सब्स्टिट्यूएंट या रिंग रेजिड्यू अल्फा पोजीशन पर है तो उसके लिए कितना इंक्रीमेंट लगेगा, दस का। अगर बीटा पोजीशन है तो उसके लिए बारह का इंक्रीमेंट लगेगा। इसी तरह से अगर वो गामा, डेल्टा या उससे हायर पोजीशन पर है तो उसके लिए लगने वाला इंक्रीमेंट होगा एटीन मिली माइक्रो या नैनोमीटर। अब बात करते हैं कॉन्जुगेशन के एक्सटेंशन की। तो अगर डबल बॉन्ड एक्सटेंड होते हैं तो पर डबल बॉन्ड हम थर्टी ऐड करेंगे। अब इसके बाद अगर होमो एनुलर कॉन्जुगेटेड डाइइन है तो उसके लिए हम प्लस थर्टी नाइन नैनोमीटर ऐड करेंगे। तो ये बात हो गई स्ट्रक्चरल इंक्रीमेंट्स की। अब बात करते हैं कार्बोनिल कंपाउंड्स में अगर क्रोमोफोर प्रेजेंट है तो उसके लिए कितना इंक्रीमेंट लगेगा। तो देखिए क्रोमोफोर की जो पोजीशन है उसके बेसिस पर यहाँ पर डिफरेंट टाइप के इंक्रीमेंट्स लगेंगे। अब देखिए अगर OH ग्रुप है तो अल्फा पे प्लस थर्टी फाइव, बीटा पे प्लस थर्टी, इसी तरह से डेल्टा और हायर है तो प्लस फिफ्टी। तो इसी तरह से एसिटाइल ग्रुप हो गया, क्लोरो ब्रोमो एल्कोक्सी हो गया, थायोल हो गया या टर्सरी अमाइन हो गया। तो इनके लिए पोजीशन के अकॉर्डिंग अलग-अलग इंक्रीमेंट्स लगते हैं। तो ये सारी वैल्यूज भी आपको याद रखनी पड़ेगी। अब देखिए बेसिक वैल्यू हो गई, फिर स्ट्रक्चरल इंक्रीमेंट्स हो गए और फिर हमने डिस्कस कर लिए क्रोमोफोर के इंक्रीमेंट्स। अब alpha beta unsaturated carbonyl compounds के लिए लैम्डा मैक्स की कैलकुलेशन कैसे करते हैं, तो आइए डिस्कस करते हैं। कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं। पहला, अब इसमें सबसे पहले आपको क्या करना है, उस कंपाउंड के लिए बेसिक वैल्यू फाइंड आउट करनी है। अब बेसिक वैल्यू में अगर हम देखें तो ये कौन सा फंक्शनल ग्रुप है, कीटोन। और अगर हम इसमें अनसेचुरेशन की बात करें तो देखिए ये हो जाएगी अल्फा पोजीशन, ये हो जाएगी बीटा पोजीशन। अब यहाँ कीटोनिक ग्रुप है तो उसके लिए जो बेसिक वैल्यू है वो हो जाएगी 215 एनएम। अब यहाँ ये हो जाएगा कार्बोनिल ग्रुप। अब जिस तरफ अनसैचुरेशन है या हम कह सकते हैं जिस तरफ डबल बॉन्ड है उसके साथ कितने दूसरे ग्रुप या एल्काइल ग्रुप जुड़े हुए हैं। तो अगर हम देखें यहाँ पर दो एल्काइल ग्रुप जुड़े हुए हैं और दोनों के लिए पोजीशन क्या है, बीटा पोजीशन। तो यहाँ हो जाएंगे टू बीटा एल्काइल ग्रुप्स। अब अगर हम बीटा पोजीशन की बात करें तो एक के लिए वैल्यू कितनी होती है बारह, तो दो के लिए वैल्यू कितनी हो जाएगी ट्वेंटी फोर। अगर हम इसको ऐड करते हैं तो इसके लिए जो लैम्डा मैक्स की वैल्यू है वो हो जाएगी टू थर्टी नाइन नैनोमीटर। आपको ये वाला एल्काइल ग्रुप कंसीडर नहीं करना है क्योंकि ये डबल बॉन्ड से जुड़ा हुआ नहीं है। कार्बोनिल कार्बन से जिस तरफ डबल बॉन्ड होते हैं आपको उसी तरफ के सारे ग्रुप कंसीडर करने हैं। कार्बोनिल कार्बन से इधर वाले ग्रुप आपको कंसीडर नहीं करने हैं। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। अब देखते हैं दूसरा एग्जाम्पल। तो इसके लिए सबसे पहले हम लिखते हैं बेसिक वैल्यू। तो यहाँ पर कीटोनिक ग्रुप प्रेजेंट है तो कीटोनिक ग्रुप के लिए बेसिक वैल्यू कितनी होती है टू वन फाइव नैनोमीटर और ये सिक्स मेंबर्ड है तो इसके लिए यही वैल्यू रहेगी। अब देखते हैं इसके लिए रिंग रेजिड्यू कितने हैं। तो देखिए यहाँ आपको क्या करना है, रिंग रेजिड्यू के लिए जो कॉन्जुगेशन है उसको रिंग से अलग करना होता है। तो रिंग रेजिड्यू कैसे निकालते हैं, तो यहाँ देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया कार्बोनिल कार्बन से जिस तरफ डबल बॉन्ड है आपको वो ही साइड कंसीडर करनी है, ये साइड आपको कंसीडर नहीं करनी है। तो डबल बॉन्ड किस तरफ है, इस तरफ आ रहा है। तो देखिए यहाँ अगर हम इसको रिंग से अलग करें तो दो जगह से हमको कट लगाना पड़ेगा। अब इसकी पोजीशन फाइंड आउट करते हैं। तो देखिए ये तो हो जाएगा कार्बोनिल कार्बन, कार्बोनिल कार्बन को छोड़कर हम अल्फा और बीटा लगाएंगे। तो दोनों जो रिंग रेजिड्यू हैं उनकी पोजीशन क्या आ रही है, बीटा पे। तो यहाँ हम लिख देंगे टू बीटा रिंग रेजिड्यू, एक की वैल्यू होती है ट्वेल्व, तो ये टोटल हो जाएगा ट्वेंटी फोर नैनोमीटर। अब देखते हैं नेक्स्ट, तो इसमें एक एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड प्रेजेंट है। अगर हम रिंग को नंबर दें तो ये ए और ये बी, अगर हम बी रिंग को देखें तो उसके साथ देखिए ये इस तरह से डबल बॉन्ड जुड़ा हुआ दिख रहा है। तो ये हो जाएगा वन एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड। तो इसके लिए वैल्यू हो जाएगी पांच नैनोमीटर। अब इसको जोड़ देते हैं तो ये हो जाएगा टोटल टू फोर्टी फोर नैनोमीटर। तो इसके लिए ये हो जाएगी लैम्डा मैक्स की वैल्यू। अब देखिए कोई भी कंपाउंड में रिंग रेजिड्यू है या एक्सोसाइक्लिक है या एक्सटेंशन हो रहा है तो वो आपको कैसे पता लगेगा। अब देखिए उसके लिए आपको क्या करना है, जो मैंने स्ट्रक्चरल इंक्रीमेंट वाली टेबल आपको समझाई है उस टेबल में आपको क्या करना है, फर्स्ट पॉइंट से स्टार्ट करना है। फर्स्ट पॉइंट जैसे क्या है, एक्सोसाइक्लिक, तो आपको देखना है इसमें एक्सोसाइक्लिक है या नहीं है। दूसरा पॉइंट क्या कहता है, उसमें एंडोसाइक्लिक है या नहीं, तो वो आपको देखना है। फिर एल्काइल सब्स्टिट्यूएंट या रिंग रेजिड्यू कितने हैं वो आपको देखना है। तो इस तरह से आप हर मॉलिक्यूल को पॉइंट वाइज देखोगे ताकि आपसे कोई भी इंक्रीमेंट मिस नहीं हो। अब देखते हैं थर्ड एग्जाम्पल। तो अगर थर्ड एग्जाम्पल की बात करें तो इसमें भी बेसिक वैल्यू कितनी हो जाएगी, 215, क्योंकि इसमें भी कौन सा फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है, कीटोन। अब देखिए कीटोन के लिए बेसिक वैल्यू ये हो गई। अब देखते हैं इसमें एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड है या नहीं है। यहाँ अगर हम बात करें तो एक ही रिंग है तो इसमें एक्सोसाइक्लिक बॉन्ड प्रेजेंट नहीं है। इसके बाद हम देखते हैं एल्काइल सब्स्टिट्यूएंट और रिंग रेजिड्यू। अब देखिए अगर हम इस एल्काइल ग्रुप को देखें तो ये डबल बॉन्ड से कनेक्ट नहीं है। जैसा कि मैंने आपको बताया, आपको क्या करना है, कार्बोनिल कार्बन से वही साइड देखनी है जिस साइड क्या है डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, उसके दूसरी वाली साइड कंसीडर नहीं करनी है। अब अगर ये साइड हम देखते हैं तो इस साइड में देखिए एक तो क्या है मिथाइल ग्रुप है और एक क्या है OH ग्रुप। अब इनकी पोजीशन क्या होगी, तो कार्बोनिल कार्बन का नेक्स्ट कार्बन हो जाएगा अल्फा और ये हो जाएगा बीटा। अब अगर हम मिथाइल ग्रुप को लिखें या एल्काइल ग्रुप को लिखें तो ये हो जाएगा वन बीटा एल्काइल ग्रुप। अब इसकी पोजीशन क्या है, बीटा है, तो इसके लिए वैल्यू हो जाएगी 12। अब रिंग रेजिड्यू की बात करें तो यहाँ रिंग रेजिड्यू कितने हो जाएंगे, एक। इसको हम यहाँ से कट कर सकते हैं, तो उसकी भी पोजीशन क्या है, बीटा, तो ये हो जाएगा वन बीटा रिंग रेजिड्यू, इसके लिए वैल्यू हो जाएगी 12 एन एम। अब बात करते हैं OH ग्रुप की, तो OH ग्रुप अल्फा पोजीशन पर है तो इसके लिए हम कितना इंक्रीमेंट लगाएंगे, 35। इसके लिए भी मैंने आपको टेबल बताई है, पोजीशन के अकॉर्डिंग उसमें इंक्रीमेंट लगते हैं, तो ये हो जाएगा अल्फा पोजीशन पर। अब इसको हम जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा 274 नैनोमीटर, तो ये हो जाएगी इसके लिए लैम्डा मैक्स की वैल्यू। अब देखते हैं फोर्थ एग्जाम्पल। तो फोर्थ एग्जाम्पल में जो कीटोनिक ग्रुप है वो फाइव मेंबर रिंग से जुड़ा हुआ है, तो इसके लिए जो बेसिक वैल्यू है वो हो जाएगी 202 नैनोमीटर। अब देखते हैं इसमें क्या-क्या जुड़ा हुआ है। तो उसके लिए पहले हम नंबरिंग कर देते हैं, अल्फा और ये हो जाएगा बीटा। अगर हम बीटा पे देखें तो यहाँ पर एक एल्काइल सब्स्टिट्यूएंट जुड़ा हुआ है, तो ये हो जाएगा वन बीटा एल्काइल ग्रुप, इसके लिए वैल्यू हो जाएगी 12 नैनोमीटर। अब अगर हम इस फाइव मेंबर रिंग को देखें तो यहाँ पर देखिए ये एक एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, तो एक एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड के लिए वैल्यू हो जाएगी पाँच नैनोमीटर। अब alpha beta unsaturated carbonyl compounds की बात करें तो एक डबल बॉन्ड उसमें पहले से प्रेजेंट होता है। अब इस कंपाउंड को अगर देखें तो उसमें एक एक्स्ट्रा डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, तो यहां हम लिख देंगे वन डबल बॉन्ड एक्सटेंशन। तो एक्सटेंशन के लिए जो वैल्यू है वो हम ऐड करेंगे थर्टी एन एम। अब बात करते हैं रिंग रेजिड्यू की, तो देखिए बीटा ये हो जाएगा गामा और यहाँ आ जाएगा डेल्टा। तो देखिए रिंग रेजिड्यू में हम क्या करते हैं, डबल बॉन्ड को रिंग से अलग करते हैं, एक यहाँ से करेंगे और एक करेंगे यहाँ से, तो एक हो जाएगा गामा पर रिंग रेजिड्यू जिसके लिए हम ऐड करेंगे 18 नैनोमीटर, और एक हो जाएगा डेल्टा पर रिंग रेजिड्यू, इसके लिए भी हम ऐड करेंगे 18 नैनोमीटर। अब इसका टोटल जब करते हैं तो लैम्डा मैक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 285 नैनोमीटर। अब लेते हैं फिफ्थ एग्जाम्पल, इसमें भी बेसिक वैल्यू जो है वो कितनी हो जाएगी 215 नैनोमीटर, क्योंकि इसमें भी देखिए कीटोनिक ग्रुप प्रेजेंट है और सिक्स मेंबर्ड रिंग है। अब सबसे पहले हम पोजीशन लगा देते हैं, आपको इस तरफ नहीं जाना है क्योंकि यहाँ पर डबल बॉन्ड कॉन्जुगेशन नहीं है। किस तरफ है ये, इस तरफ, तो अल्फा बीटा ये हो जाएगा गामा और ये हो जाएगा डेल्टा। अब देखते हैं इसमें रिंग रेजिड्यू, तो सबसे पहले यहाँ से कट करेंगे और एक करेंगे यहाँ से, तो एक रिंग रेजिड्यू आ जाएगा आपके अल्फा पोजीशन पर, उसके लिए हम ऐड करेंगे 10 नैनोमीटर। फिर दूसरा जो रिंग रेजिड्यू है वो आ रहा है डेल्टा पर, तो गामा या डेल्टा उससे ज़्यादा जब वैल्यू होती है तो उसके लिए हम ऐड करते हैं 18 नैनोमीटर। अब बात करते हैं एक्सोसाइक्लिक की, तो अगर हम इसको ए रिंग माने और इसको बी माने तो ए रिंग के साथ देखिए इस तरह से एक डबल बॉन्ड यहाँ पर जुड़ा हुआ है, तो ये हो जाएगा वन एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड। अब इसके लिए हम ऐड करेंगे पाँच नैनोमीटर। अब अगर हम बी रिंग को ध्यान से देखें तो देखिए दो डबल बॉन्ड एक ही रिंग में प्रेजेंट है, तो इस तरह की जो रिंग होती हैं उसको हम कहते हैं होमो एनुलर कॉन्जुगेटेड डाइन इसके लिए हम ऐड करेंगे 39 नैनोमीटर। देखिए होमो एनुलर और हेट्रो एनुलर रिंग क्या होती हैं तो इसको मैंने डिटेल में जो डाइंस के लिए वुडवर्ड फिजर रूल है उसमें एक्सप्लेन किया है, तो आप वो वीडियो देख सकते हैं। अब बात करते हैं डबल बॉन्ड एक्सटेंशन की, तो ये तो हो जाएगा इसका अल्फा बीटा वाला डबल बॉन्ड, इसके अलावा एक डबल बॉन्ड इसमें एक्स्ट्रा है तो यहाँ आ जाएगा वन डबल बॉन्ड एक्सटेंशन, तो उसके लिए हम ऐड करते हैं थर्टी एन एम। तो ये हो गई इसके लिए सारी वैल्यूज। जब इसको जोड़ते हैं तो इसके लिए जो लैम्डा मैक्स की वैल्यू है वो आ जाएगी थ्री वन सेवन नैनोमीटर। अब देखते हैं सिक्स्थ एग्जाम्पल। तो इसके लिए जो बेसिक वैल्यू है वो हो जाएगी 215 नैनोमीटर, क्योंकि यहाँ पर सिक्स मेंबर्ड रिंग है। अब इसके लिए नंबरिंग करते हैं, अल्फा बीटा गामा डेल्टा, और उससे ज़्यादा जो वैल्यू है उन सबको हम डेल्टा से ही रिप्रेजेंट करेंगे। अब देखिए रिंग रेजिड्यू देखते हैं, तो ये पहला, दूसरा, तीसरा और ये हो जाएगा चौथा। अब पहला जो है रिंग रेजिड्यू वो बीटा पोजीशन पर है, तो उसके लिए हम ऐड करेंगे 12 नैनोमीटर। उसके बाद नेक्स्ट है वन डेल्टा रिंग रेजिड्यू, तो इसको हम लिखेंगे 18। उसके बाद देखिए यहाँ पर ये दो डेल्टा रिंग रेजिड्यू हैं, तो इसके लिए हम ऐड कर देंगे 36 एनएम। इसके बाद अगर हम कॉन्जुगेशन के एक्सटेंशन की बात करें तो देखिए एक और ये दो, दो डबल बॉन्ड यहाँ पर इसको एक्सटेंड कर रहे हैं, तो इसके लिए हम ऐड कर देंगे 60। एक के लिए वैल्यू होती है 30। इसी तरह से अगर हम एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड की बात करें तो देखिए ए, बी और सी, यहाँ पर तीन रिंग दिख रही है। बी रिंग को अगर हम देखें तो बी रिंग के साथ ये इस तरह से दो डबल बॉन्ड जुड़े हुए हैं, तो यहाँ हो जाएंगे टू एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड। इसके लिए जो इंक्रीमेंट लगेगा वो हो जाएगा 10 नैनोमीटर का। अब अगर हम इसकी टोटल करें तो ये हो जाएगा 351 नैनोमीटर, जो कि इसके लिए लैम्डा मैक्स की वैल्यू हो जाएगी। तो इस तरह से आप अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स के लिए एब्जॉर्प्शन मैक्सिमम या लैम्डा मैक्स की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। बस आपको एक चीज ध्यान रखनी है, आपको उस स्ट्रक्चरल इंक्रीमेंट वाली और क्रोमोफोर इंक्रीमेंट वाली टेबल को याद रखना है, उसमें कौन-कौन सी चीजें आ रही है। आपको स्टेप बाय स्टेप सारे इंक्रीमेंट्स उस फॉर्मूले में देखते जाना है, उसके अकॉर्डिंग आप उसमें वैल्यू लिखते रहोगे। जो जो इंक्रीमेंट्स फॉर्मूले में प्रेजेंट हैं उसकी वैल्यू आप लिखते रहें और फिर जब पूरा हो जाए तो उसको आप टोटल कर दीजिए। तो इस तरह से ये हो जाएगी एब्जॉर्प्शन मैक्सिमम या लैम्डा मैक्स की वैल्यू।